गुड इवनिंग सभी दर्शकों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। इस समय की सबसे बड़ी अपडेट ये है कि 2000 रुपये के नोट बंद। जी हाँ, 2000 रुपये के नोट बंद। इस तरह का मैसेज सोशल मीडिया पर कई दिनों से वायरल हो रहा है कि 2000 रुपये के नोट बंद किए जा रहे हैं भारत सरकार के द्वारा। वजह बताई जा रही है कि एटीएम से 2000 रुपये के नोट निकलना बंद हो गए हैं। अब एटीएम से 100 और 500 के ही नोट निकल रहे हैं, 2000 रुपये के नोट नहीं निकल रहे हैं। तो इस बात पर सोशल मीडिया में ये मैसेज वायरल हो रहा है कि भारत सरकार ने 2000 रुपये के नोट बंद करने का फैसला ले लिया है। क्या ये सच है? इसकी पड़ताल की गई और पड़ताल करने के बाद जो रिज़ल्ट सामने आया है वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। क्या है इस वायरल मैसेज की सच्चाई? क्या 2000 रुपये का नोट सचमुच बंद होने जा रहा है? चलिए देख लेते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इसे अपने सभी साथियों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को जानकारी हो जाए, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही अपडेट्स आपको लगातार मिलती रहें, सच्ची जानकारी, सही खबरें आपको मिलती रहें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये आपके सामने है press information bureau of India PIB fact check का ट्विटर अकाउंट। देखिए इसमें क्लियर लिखा हुआ है, एक न्यूज आर्टिकल में दावा किया जा रहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक ने 2000 रुपये के नोटों की आपूर्ति बंद कर दी है, जिसके कारण एटीएम से केवल 100, 200 व 500 रुपये के नोट ही निकाले जा सकेंगे। अब इस पर देखिए पीआईबी ने क्या कहा है, ये दावा फर्जी है, आरबीआई ने 2000 के नोटों की आपूर्ति बंद नहीं की है। बात क्लियर हो गई ना। तो रिजर्व बैंक इंडिया ने 2000 के नोटों की सप्लाई बंद करी है और ना ही भारत सरकार 2000 के नोटों को बंद करने जा रही है। ये जो वायरल मैसेज है ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल फर्जी है। तो इस वीडियो को अपने सभी साथियों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिए, सबको जानकारी हो जाए, सबके मन में ये डर बैठा हुआ है, ये डर निकल जाए। ये जो फर्जी वायरल हो रहा है वीडियो, फर्जी न्यूज़ जो वायरल हो रही है, ये लोगों के दिमाग से वॉश आउट हो और उन्हें सच्चाई की जानकारी हो जाए। तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की जानकारियाँ आपको लगातार मिलती रहें। Okay, thank you.